आज मैं आपको फिर से नए डिजाइम की लड़ो कोपाल की ट्रेस बनाना बताऊंगी जिसे बनाने के लिए फ्रेंड हमने सेम तीन कडर की बूल लिया जिस तरह से घीरे मिली थी तो अब हम बनाने स्टार्ट करते हैं इसे बनानी के लिए फ्रेंड हमने इसमें 34 फंदे डाले हैं बारह नमबर लड़ो कोपाल के लिए हमने इसमें 34 फंदे डाली हैं चूली के लिए तो हमने 34 फंदे डालने के बाद हम बनाना स्टार्ट कर रहे ह पहली रो है इसको हमने उल्टा-उल्टा ही बनाएंगे बॉर्डर के लिए हमने इसमें सेम दो कलर लिये हैं आप इसे वाइट कलर से भी बना सकते हो खाली मैं इसमें बॉर्डर बना रही हूँ यह देखो यह नएक का बॉर्डर है पूरी सलाई बना ली है अब हम इसके सीडे सलाई पर आ चुके हैं पहला फंदर से लिप कर लेंगे इडर से भी हमने इसको उल्टा-उल्टा ही बनाएंगे यह देखो दो सलाई हमने बना ली हैं अब हम इसके उल्टी सलाई पर आ चुके हैं तो हम यहां से अपना दूसरा कलर लगाएंगे इस वूल को आगे की तरब इस तरह से दवाते हुगे तो देखो फ्रेंड हमने यह देखो दोनों साइट से बना लिया उल्टी उल्टी दोनों कलरों को तो बॉर्डर बनके तैयार हो गया हैं अब हम यहां से अपना उल्टी सलाई से अपना हम वाइट कलर को लगा देंगे और इस वूल को इस तरह से आगे की तरब दवाते हुए लो को एखना हुए यह देखो अब हम सीधी सलाई पर आ चुके हैं यह देखो तो सीधी सलाई पर हमने पहला फंदा हम स्लिप करेंगे गुल को अपने साइट करेंगे और चार फंदे हमारे ओल्टे रहेंगे पहला फंदा स्लिप किया एक दो तो तीन चार फंदे यह बटन पट्टी के लिए तो देखो फ्रेंड हमने चार फंदे बॉर्डर के लिए बना लिए अब हम बूल को पीछे करेंगे तीन फंदे हम यह एक और दो और तीन यह कंदे के लिए आगे यह बॉर्डर के लिए बटन पट्टी के लिए तीन फंदे कंधे के लिए अब हम यहां जाली देंगे गुल को अपने साइड करेंगे एक जाली देदी यह देखो अब हम चार फंदे बाजू के लिए एक दो तीन चार फिर हम यहां जाली देगे चार फंदों के बार यह देखो, जाली टेदी, अब आठ फंदे हम पीट के लिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, आठ फंदे हमने पीट के लिए बना लिए, अब हम फिर से यहां जाली देगे, अगली बाजू के लिए, बूल को अपने साइट करके, यह देखो, जाली देदी, अब हम आगे के चार फंदे, अगली बाजू के लिए, एक, जाली देने के पाद, दो, तीन, चार, अब हम फिर से जाली देगे, बूल अपने साइट करते ह जाली देदी अब हमने तीन फंदे जो कंधे के लिए थे एक दो तीन फंदे हमने कंधे के लिए बनाए अब यह देखो तोटल हमारे आगे के चार फंदे रह गए एक दो तीन अब बुल अपने साइट करते हुए इन चारों को तीन फंदे उल्टे बनाएगे बटन पर टिकरे एक दो तीन सबसे लाश्ट कबूल को पीछे करेंगे सीधा बनाएगे क्योंकि हमने यह इस तारह से फंदे बांट लिये हैं क्योंकि यह 34 फंदे का हमारा गला था अब इसको उल्टी सलाय को पूरा उल्टा बनाएगे यह देखो जाली बाला पंदा है उसको भी हम उल्टा बना लेगे यह देखो जाली डाली यह देखो इसको भी उल्टा बना लेगे तो पूरी सलाय को मैं उल्टा बना लाती हूं तो देखो फ्रंट पूरी सलाय को हमने उल्टा बना लिया है यह देखो अब हम इसकी सीधी चलाय पे आ चुके हैं तो सीधी चलाय पे पहला फंदा तो हम से लिप करेंगे फिर हमारी बूल को अपने साइट करेंगे तीन फंदे एक यह हो गया दो तीन चार चार फंदे हो चुके हैं बटन पट्टी के लिए हमने चार फंदे रखे हैं बूल को प तो उसisten फन्दा बढ़ गया है तो ये 4 फन्दे पहले तीन थे अब वने फन्दे पर चार पहुंड रही हैं यहां पे जाली अधा है उसे डेला है उसे फिसी पर आक नशिकर श्रक रहे खाव को दूंड है यह देखो जाली देदी आपने साइड करेंगे तो देखो फिर से बूल अपने साइड करेंगे एक जाली देदेंगे अब यह आगे के फंद एक दो देखो फ्रेंड यह दो जाली देदी देखो फिर से जाली देदी दो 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 फंदी बढ़ेंगे फ्रेंड में एक बढ़ेगा अब हमारे यह पीछे बैक का आगया है इन्हें हम बैक के को बना देगे एक यह हमारा चाली वाला फंदा आगया है फिर से हम इस पे जाली देए बढ़ा हुआ फंदा सीधा बनाएंगे यह जाली वाला फंदा आगया है इस पे हम फिर से जाली देएंगे यह देखो अब हमने सीधी सलाई बना लिए इसके उल्टी सलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे वाल। तो देखो फ्रेंड यह हमने आगे के चार फंदे उल्टे बनाएंगे चार फंदे उल्टे बनाए और आगे के बना अब हमारे फिर जाली दाले जाली से अब आपिना और यहाँ नने में उसाइटिक विसंदे फ्रले जाली फंदे जो फंदा जाली वाला है उसी के उपर देनी है फिर बढ़े हुए पंदे इनको भी हम सीधा बनाएंगे यह हमारे बाजूब वाले है एक जाली यहां पर दी है यह देखो और एक जाली हमने आगे दी है यह देखो यह हमारा जाली वाला फंदा आ गया है गुलो को अपने शाहिद करेंगे फिर से हम यहां जाली देंगे जाली देदी देखो आगे के सीधे इसी तरह हमने के दो बाज़ा पजाली दी हैाँ आगे के चारसंदे है वस लास्ट का सीधा बनाएंगे 3 को अलटा बनाएंगे यह देखो ऑफ हमने 1,2,3,4,5,6,7 शाथ साथ सलाईओ सालाई बना ली है अब हम इसके अलटी सलाई को पूरा अलटा बना लाती हो तो देखो फ्रेंड उल्टी सलाई को पूरा उल्टा बनागे कम्प्रिट कर लिया है अब हम इसके सीधी सलाई पर आ चुके हैं पहला फंदा स्लिप करेंगे एक बार और बता देख्यों यह देखो तो एक दो तीन चार यह हमने उल्टे बनाने है तीन और सबसे लाश्ट काई इसको हमने सीधा बनाया है बोल को पीछे करेंगे अब हमारे यह सीधे रहेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ यह देखो साथ पंदे हुए फैले हमारे तीन थे यहां से हम पढ़ते चलेगे क्योंकि हमने यहां पर जाली डाली है अब हमने यह हमारा जाली पाला फंदा आ गया है बोल को अपने साइद करेंगे फिर से जाली देंगे जाली दी अब हमने आगे के जो बढ़ा वपन्दा है उसको भी सीधा बना लेंगे अब हमारा यह बढ़ा पंदा है इसको भी हम सीधा बना लेंगे तहीं बना लिया अब यह जाली वाला पंदा आ गया है वोल को आपने साइद करेंगे फिर से यहां पर जाली देंगे जाली उसी पे जाली देना है जो हमारा जाली बना लेंगे तो एक करते हुए हमारा फंदा दोनों साइक से बढ़ रहा है क्योंकि हम इधा भी जाली दे रहे हैं इधा भी को कि अब आगे वाजु का जाली देंगे तो यहां पे हम इते हैं जाली डाल देंगे और टीरी आगे का सीधा है इनको हम सीधा बनाएंगे, यह देखो, यह देखो, अब यह हमारा जाली वाला फंदा आ चुका है, यह वाला, यह तो हम बूल अपने साइज करेंगे, यहां से हम फिर से इस पर जाली डालेंगे, यह देखो, जाली डाल दी, आगे के सीधे वाले फंदे सीधे बना लेगे, अब यह देखो, आगे के हमारे पूल को आगे करके, यह चार फंदे हैं, इनको हम उल्टा बना लेगे, एक, दो, तीन, पूल को पीछे करेंगे, इसको स बना लेते हैं तो देखो फ्रेंड हमने इसमें कितनी जाली डाली है और कितनी तो तीन सलाई तो हमने यह बनाई है बॉर्डर की चार पात छे साथ आठ नो दस ग्यारा और बार्मी हमारी सलाई के उपर है तो हमने बार्मी को अब मैं आपको ए बार्मी सलाई भी बताऊँगी किस तरह से बनाई है जिस तरह से हमने इसमें जाली डाले इस से मुझी तरह से बनानी है तो यह हमारा जाली वाला फंदा आगया है बुल को अपने साइट करेंगे हमने जाली डाल दी, हूल को अपने साइट करेंगे, हमने जाली डाल दी, यह देखो, अब आगे के हमारे बाजपले फंदे हैं, इनको भी हमने इसी तरह सीधा-सीधा बनाना लेना है, यह आगे के, यह हमारे बाजपले हैं, यह देखो, अब हमारी अगली, यह बाजपले हैं, यह बाजपले हैं, यह बाजपले हैं, यह देखो, अब देखो, आगे हमारे पीट के फंदे हैं, इनको भी हमेशी तरह बनाएंगे, शीधा-सीधा टो देखो, फरेंड हमने पीट के फंदे बना लिया, अगली हमारी बाजू के हैं, औ西 तरह से यह बनाएंगे, तो हमने अगली बाजू के फंदे भी इससी तरह बनाएगे, पहले हम जाली डालेंगे, बूल अपने साइट करेंगे, तो हमने जाली डाल दी, फूल अपनी साइट करेंगे जाली डाल लेंगे, ये देखो, तो दोनों साइट से हमारे फन दे बढ़ रहे हैं इधर से भी और इधर से क्योंकि हम दो दो जाली डालेंगे, अब ये हमारे पाजु के फन दे हैं, तो देखो हमने ये बाजु के भी ब यह देखो अगली जाली डाल ले गूल अपनी साइड करेंगे जाली डाल दी अब हम आगे यह कंधी के हैं जो हमारे आगी की साइड है अब यह चार फंदे बचे हैं इनको हमने तीन गोट उल्टा बनाएंगे एक दो तीन और चोथे को बूल पिछे करके इसको सीधा बना लेंगे तो यह देखो हमने यह बार्मी सलाई हमने इस तरह से बना ली है जिस तरह से हमने यह आगी की 11 सलाई बनाई है तो अब हमने अब इसके उल्टी सलाई पे हमने अपना इस तरह से बॉर्डर डालेंगे जिस तरह से हमने यह आगी का नेक पे बॉर्डर डाला है तो हम अपना यह कलर लगा लेंगे तो देखो फ्रेंड हम अब हम उल्टी से लाई पर आ चुके हैं तो पहले हमने एक यह पहला फंदा स्लिप करके आगे के फंदे हैं इंको इसी तरह बनाएंगे पहले यह देखो वहां तक हमने बनाना है जहां तक हमारी जाली है तो यह हमारी यहां से जाली आ चुकी है यह देखो जाली वाला फंदा है यह देखो तो जाली वाले फंदे तक हमने बनाना है यह हमारा फली वाला फंदा है जो हमने जाली के लिए यह देखो तो यहां से फ्रेंड हमने अपना दूसरा कलर लगाना है फाली बाजू के लिए हम बॉर्डर बनाएं तो हमने बाजू के लिए ही अपना दूसरा कलर लगाएंगे यह देखो उल्टी सलाई से हमने यह तो एक, दो, तीन, इसको आगे की तरब दबाते हुए चार, पाज, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेहरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, इन्नीस, बीस, और यह इक्किस, इक्किस फंदे हमने यह अपने बाजू के बॉर्डर के लिए बना लिये हैं, तो खाली हम बाजू बताएंगे, आपको इसे फुल बाजू चाहिए, मैं इसमें हाप बाजू बता रही हूँ, आपको फुल बनानी है, तो इसी तरह बनाएंगे, अब हम यही से इसको पलट लेंगे, तो देखो फ्रेंट, जिस तरह से हमने नेक पे बॉर्डर डाला था, उसी तरह हम इसका बॉर्डर डालेंगे, यही से पलट लिया है, जहां से हमारी फली, मतलब जो जाली डाली थी, यही से हमने बाजू बाजू के फंदे, बनाने के बाद, यही से पलट लेला है, यही से बाजू की यही से लिएाू के लाजू अज manifי्टिए, अब हम इसको पर लट लेंगे और हम अपना ये ग्रीन कलर को लगाएंगे हमने अपना पिंक कलर लगा लिया है अब हमारा ग्रीन कलर लगेगा ये देखो इसको भी हम इसी तरह अंदर की तरफ दबाते हुए अब इसको यहीं से पलट लेंगे और सीधी साइड से भी हमने इसको उल्टा उल्टा ही बनाएंगे यहीं से लगा बनाएंगे बना लिए तो देखो फ्रेंड अब हम यहां से उल्डी साइट आ चुके हैं दोनों सलाई बनाने के बाद अब हम फंदे बन करेंगे दो फंदे एक साथ लेंगे दोनों को एक साथ बनाएंगे एक फंदा घड़ जाएगा वापिस सलाई में डालेगे यह देखो बना लेखो लेखो ले खुड़ लेखो बिल्ड़ लेखो लेखो यह दिखो अब पिस अलाई में डालें यह दिखो तो हमने सारे फंदे गटा दिये अब हम आगे के अपने वाइट कलर की वूल से तो देखो फ्रेंड अब हमने इस तरह से आगे यह वाइट वाला फंदा ले लेगे और यह गरीन वाला अब यह वूल हमारी पीछे है ये वाइट वाली इसको इस तरह से आगे की साइड इस तरह से लाएंगे तो ये हमारा ये देखो इस तरह से दोनों हमारे बाजू इस तरह से आ जाएगी ये देखो तो इस वाली वूल को आगे लाते हुए इस से दोनों फंदों को हमने इस तरह से बना लेंगे और गरीन वा तो यह हम पीत के फंदे बना रहे हैं आगे के और फिर अगली बाजू बताएंगे इसी तरह तो देखो फ्रेंड अब हम यहां से हम अपने दूसरी बाजू बनाएंगे जिस तरह से हमने अपने यह वाली बाजू बनाई है यह देखो इसी तरह हम यहां से जहां से हमारे जाली आईगी वहीं से हमने यह जाली आ चुकी है तो यहां से हम अपने दूसरी bulg को यह लगाने है तो देखो फ्रेंड हम अपने अगली बाजु के लिए जहां से जाली डाली है यह देखो वहीं से हमने अपनी दूसरी बाजु के लिए दूसरा कला लगा देना है यह देखो तो कितने फंदे हैं दो, दो, चार, दुछे साथ आठ नो दस, ग्यारा बारा तेहरा, चौदा पंदरा सोला सत्रा सॉरी यह हमारा जैली वाला फंदा है अठारा उननेस हमने बीस बीस तो एक, एक्किस एक्किस फंदे हमारे इसके थे तो देखो फ्रेंड, एक्किस फंदे हमारे इस बाजू के थे तो एक्किस हमारे इसके हैं यह देखो तो यहीं से हम पलट लेंगे और इसको इसी तरह हम बॉर्डर बना लेंगे जिस तरह से हमने इसका इस वाली बाजू का बॉर्डर बनाया है यह देखो इसी तरह मैं इस को यहां से उल्टी सलाई उल्टी साइट से उल्टी बनाएंगे और सीधी साइट से सीधी बनाएंगे अब यह पीट वाले फंदे और बाजी वाल यह आगे के फंदे दोनों को इस तरह से बनाते हुए आगे तक बना लेंगे यह देखो इस तरह से लाश्ट का फना इसको सीधा बनाएंगे जो देखो उल्टी सालाई बना लिया अब हम सीधी सालाई बनाएंगे पहला मददा शिलिप कर लेंगे बटन-पत्थी के लिए जो हम बनाते आ रहें चार फंदे हो चुके हैं पूल पीछे करेंगे यह देखो हमारे बटन पती के लिए हमने इसी तरह बनाने है आगे की सीधे ही बनाएंगे यह देखो इसी तरह में नीचे तक बना लाती है तो इसी तरह उसी तरह सीधा बनाएंगे और उल्टी साइट से उल्टा तो दोनों साइट से इसी तरह बनाते हुए मिलिया तो इसको कंप्लीट करके फिर आपको आगे दिखाऊंगे देखो फ्रेंड हमने चोली को बनाके कंप्लीट कर लिया है यह देखो तो चार सलाई हमने सीधी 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 साइट से बनाए है और उल्टी साइट से उल्टी देखो फ्रेंड चोली कर बनके कंप्लीट हो गई है तो देखो फ्रेंड हम इस चोली को इसमें अटेच करेंगे इसको सिलाई कर लेते हैं ये देखो इस तरह से पकड़ते हुए इस गेरे में इसकी सिलाई कर लेते हुए इस तरह से गुमाते हुए तो देखो फ्रेंड ड्रेस बनके कंप्लीट हो गई है आपको ड्रेस कैसी लग प्लीज कमन्ट गर के जबर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ